Welcome back everyone. ये प्रैक्टिस सेट नंबर 201 है UPPCS के लिए और इस टेस्ट सीरीज़ की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 201 तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। इन सभी क्वेश्चन का आप फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, उस पर कॉल या WhatsApp करके, यानी पेड ग्रुप से आप जुड़ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम Current Affairs के प्रश्नों पर। तो क्वेश्चन नंबर वन है, वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व आर्थिक मंच, विश्व बैंक या व्यापार एवं विकास पर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एवं विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन। IMF, World Economic Forum, World Bank. Global competitiveness index वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक, प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक ये विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया जाता है, यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। तो वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक यानी ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा जारी किया जाने वाली वार्षिक रिपोर्ट है और विश्व आर्थिक मंच इसको वर्ष 2004 से जो है जारी करता है, प्रकाशित करता है। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। भारत में जनगणना की शुरुआत औपनिवेशिक शासन के दौरान कब हुई थी? कब हुई थी? ये तो अठारह सौ इक्यासी की है, ठीक है, एटी एटी वन ये नंबर है, इस पर कॉल या WhatsApp करके आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं। देखिए, भारत में जनगणना की शुरुआत औपनिवेशिक शासन के दौरान वर्ष अठारह सौ इक्यासी में हुई और जनगणना का आयोजन सरकार, नीति निर्माताओं, शिक्षाविदों और अन्य लोगों द्वारा भारतीय जनसंख्या से संबंधित आंकड़े प्राप्त करने, संसाधनों तक पहुंचने, सामाजिक परिवर्तन, परिसीमन से संबंधित आंकड़े आदि का उपयोग करने के लिए जो है किया जाता है। एक दिवस है राष्ट्रीय गणित दिवस, कब मनाया जाता है ये? दिसंबर कॉमन है सभी में, दिनांक क्या है? राष्ट्रीय गणित दिवस जो है प्रतिवर्ष 22 दिसंबर को मनाया जाता है, सी है इसका आंसर। तो भारत में हर साल 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है और इसे रामानुजन स्मृति दिवस के नाम से भी जाना जाता है और यह देश के महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन को समर्पित है, जिनका जन्म हुआ था 22 दिसंबर अठारह सौ सतासी को। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। वैश्विक नवाचार सूचकांक यानी ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। यह विश्व बैंक के द्वारा जारी किया जाता है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स यानी वैश्विक नवाचार सूचकांक। वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022 में भारत एक सौ बत्तीस देशों में चालीसवें स्थान पर है और इसकी एक थीम है। थीम क्या है? नवाचार संचालित विकास का भविष्य क्या है? ठीक है, नवाचार संचालित विकास का भविष्य क्या है? कुछ गलत तो नहीं है इसमें, पहला ही गलत है विश्व बैंक वाला। वैश्विक नवाचार सूचकांक वैश्विक बौद्धिक संपदा संगठन विपो की रिपोर्ट है। बाकी दूसरा वाला करेक्ट है, वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022 में भारत एक सौ बत्तीस देशों में चालीसवें स्थान पर है और इसकी थीम भी सही है, नवाचार संचालित विकास का भविष्य क्या है, तो दूसरा तीसरा करेक्ट हो जाएगा। अगर इनकरेक्ट यहाँ पूछता तो आंसर ए होता। तो हाल ही में विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के द्वारा वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022 जारी किया गया, ना कि विश्व बैंक के द्वारा। और इस रैंकिंग में भारत 132 देशों में चालीसवें स्थान पर है और भारत 2021 में छियालीसवें स्थान पर था, 2015 में इक्यासीवें स्थान पर था। और भारत जो है निम्न मध्यम आय वर्ग में नवोन्मेषी नेतृत्व करता है। लगातार 12 साल से जो स्विट्जरलैंड है वो शीर्ष स्थान पर है, उसके बाद संयुक्त राज्य अमेरिका दूसरा, स्वीडन तीसरा, यूनाइटेड किंगडम चौथा, नीदरलैंड का इसमें पांचवा स्थान है और चीन जो है शीर्ष 10 के करीब है, जबकि तुर्की और भारत पहली बार शीर्ष चार चालीस में जो है शामिल हुए हैं। तो भारत की स्थिति याद रखिए, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 में चालीसवें स्थान पर, पहला स्थान स्विट्जरलैंड का है, दूसरा संयुक्त राज्य अमेरिका का। ठीक है, कौन जारी करता है? विश्व बौद्धिक संपदा संगठन। देखिए, वैश्विक नवाचार सूचकांक देशों की क्षमता और नवाचार में सफलता के आधार पर तैयार किया जाने वाला एक वार्षिक सूचकांक है। ठीक है, हर साल जारी होता है ये। और बड़ी संख्या में जो देश हैं वो वैश्विक नवाचार सूचकांक का उपयोग अपने नवाचार पारिस्थितिकी तंत्र का आकलन और सुधार करने के लिए करते हैं। सतत विकास लक्ष्यों के संबंध में नवाचार को मापने के लिए वैश्विक नवाचार सूचकांक को संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद द्वारा विज्ञान, प्रौद्योगिकी एवं विकास के लिए नवाचार पर 2019 के संकल्प में एक आधिकारिक बेंचमार्क के रूप में मान्यता दी गई है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी एआई तकनीक के प्रकार हैं? कौन कौन से प्रकार हैं एआई तकनीक के? पहला है पूर्णतः प्रतिक्रियात्मकता, पूर्णतः प्रतिक्रियात्मक यानी प्योरली रिएक्टिव, सीमित स्मृति लिमिटेड मेमोरी, मस्तिष्क सिद्धांत यानी ब्रेन थ्योरी, आत्मचेतन सेल्फ कॉन्शियस। कौन से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्निक के प्रकार हैं? पहला है पूर्णतः प्रतिक्रियात्मक, दूसरा भी है सीमित स्मृति लिमिटेड मेमोरी, तीसरा भी है मस्तिष्क सिद्धांत ब्रेन थ्योरी, आत्मचेतन सेल्फ कॉन्शियस। यूपीएससी सिविल सेवा में इस तरह के प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। डी है इसका आंसर वन टू थ्री फोर। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी एआई के जरिए कंप्यूटर सिस्टम या रोबोटिक सिस्टम तैयार किया जाता है, जिसे उन्हीं तर्कों के आधार पर चलाने का प्रयास किया जाता है जिसके आधार पर मानव मस्तिष्क काम करता है। सरल शब्दों में हम कहें तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक मशीन में सोचने, समझने और निर्णय लेने की क्षमता का विकास करना है।
देखिए, विभिन्न परिस्थितियों में बेहतर ढंग से सोच समझकर कार्य करने की क्षमता एक मशीन को देना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहलाता है। ठीक है, अब यह कार्य किसी भी रूप में हो सकता है, जैसे कि भाषा समझना, दृश्य देखना, मूवी देखना, शतरंज खेलना या फिर गाड़ी ही चलाना क्यों ना हो। ठीक है, कोई पूछ ले तो डेफिनेशन दे दे सकते हो आप ये वाली कि होता क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। उदाहरण के तौर पर हम कुछ फिल्मों का एग्जाम्पल देके इसको समझ सकते हैं, जैसे रजनीकांत की फिल्म आई थी रोबोट, हॉलीवुड की फिल्म जैसे कि स्टार वॉर, टर्मिनेटर है, ब्लेड रनर है। ठीक है, इन फिल्मों को देखकर हम एआई टेक्निक को समझ सकते हैं। बाकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के प्रकार की बात करें तो ऊपर चारों के चारों प्रकार हैं। पूर्णतः प्रतिक्रियात्मक यानी प्योरली रिएक्टिव, सीमित स्मृति होती है, लिमिटेड मेमोरी, मस्तिष्क सिद्धांत यानी ब्रेन थ्योरी, आत्मचेतन सेल्फ कॉन्शियस। देखिए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंप्यूटर द्वारा नियंत्रित रोबोट या फिर मनुष्य की तरह सोचने वाला सॉफ्टवेयर बनाने का एक तरीका है और यह इसके बारे में अध्ययन करता है कि मानव मस्तिष्क कैसे सोचता है और समस्या को हल करते समय कैसे सीखता है, कैसे निर्णय लेता है, कैसे काम करता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाला कंप्यूटर सिस्टम उन्नीस सौ सत्तानवे में शतरंज के सर्वकालिक महान खिलाड़ियों में शामिल रूस के गैरी कास्पारोव को हरा चुका है। ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये एस्से के लिए भी और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस के लिए भी और किसी भी एग्जाम के प्रीलिम्स के लिए भी। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। भारतीय भूचुंबकत्व संस्थान से के बारे में निम्नलिखित कथन है। भारतीय भूचुंबकत्व संस्थान भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा स्थापित एक स्वायत्त अनुसंधान संस्थान है। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन में और इसका मुख्यालय है उत्तराखंड के देहरादून में। बताइए कौन सा करेक्ट है इन दोनों में से। भारतीय भूचुंबकत्व अनुसंधान संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी, 1971 में, ना कि 1951 में। उत्तराखंड के देहरादून में नहीं है, मध्य प्रदेश में है इसका मुख्यालय। बाकी पहला वाला करेक्ट है तो करेक्ट ही पूछना है, तो ये है इसका आंसर केवल, सॉरी मुंबई महाराष्ट्र में इसका मुख्यालय। ठीक है, भारतीय चुंबकत्व संस्थान भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा स्थापित एक स्वायत्त अनुसंधान संस्थान है, तो ये करेक्ट हो गया। बाकी इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में नहीं, उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी और इसका मुख्यालय है मुंबई के महाराष्ट्र में, ना तो उत्तराखंड में और ना ही एमपी। ये आ गया।
क्वेश्चन नंबर सेवन, तो भद्राचलम, भद्राचलम मंदिरों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे और बताएंगे कि कौन सा सही है। देखिए, ये रामायण महाकाव्य से संबंधित है ये जो मंदिर है, और भद्राचलम मंदिरों के समूह को सरकार के द्वारा प्रसाद योजना के तहत विकसित करने की योजना है। ये जो मंदिर है वो तेलंगाना राज्य में गोदावरी नदी के बाएं तट पर स्थित है और इन मंदिरों में जो शामिल है एक रामप्पा मंदिर है, ठीक है, रामप्पा मंदिर, इसको यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। तो भद्राचलम में बहुत सारे मंदिर हैं, उसमें भी एक शामिल मंदिर, उसका नाम है रामप्पा मंदिर, उसी से रिलेटेड चौथा स्टेटमेंट है जो कि सही है। बिल्कुल, ये मंदिर तेलंगाना राज्य में गोदावरी नदी के बाएं तट पर स्थित है, ये वाला भी करेक्ट है, रामायण महाकाव्य से संबंधित है। और भद्राचलम मंदिरों के समूह को सरकार के द्वारा प्रसाद योजना के तहत विकसित करने की योजना है, इसलिए न्यूज़ में है ये प्रश्न। तो सारे के सारे करेक्ट हो गए, डी है इसका आंसर वन टू थ्री फोर। तो हाल ही में भारत के राष्ट्रपति ने तेलंगाना में भद्राचलम मंदिरों के समूह में तीर्थ यात्रा सुविधाओं के विकास परियोजना की आधारशिला रखी और रामप्पा मंदिर यानी रुद्रेश्वर मंदिर में तीर्थ यात्रा और विकास बुनियादी ढांचे का विकास, तीर्थ यात्रा और विरासत बुनियादी ढांचे का विकास नामक एक अन्य परियोजना भी बाद में शामिल की गई है। इन दोनों परियोजनाओं को भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय की प्रसाद योजना के तहत मंजूरी प्रदान की गई है। बाकी भद्राचलम मंदिरों का समूह के बारे में हम जानें तो भद्राचलम के मंदिरों को 350 वर्षों से अधिक पुराना बताया जाता है और यह रामायण महाकाव्य से संबंधित है। ऐसा माना जाता है कि भगवान श्री राम ने अपनी पत्नी देवी सीता और भाई लक्ष्मण के साथ 14 वर्ष के वनवास का कुछ समय जो है भद्राचलम मंदिरों के पास दंडकारण्य वन के एक हिस्से परनासाल नामक गांव में व्यतीत किया था। और मंदिरों का यह समूह तेलंगाना राज्य में गोदावरी नदी के बाएं तट पर स्थित है, तो वो स्टेटमेंट सही है जो क्वेश्चन में था। बाकी भगवान शिव का रामप्पा मंदिर वास्तुकला प्रतिभा का एक आदर्श उदाहरण है, जिसे 1213 ईस्वी में काकतीय शासकों के द्वारा बनाया गया था और इसे यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। ठीक है, रामप्पा मंदिर सीधे पूछ रहे तो कहाँ पर है? तेलंगाना में। यह विरासत मंदिर प्रत्येक वर्ष 10 लाख से अधिक आगंतुकों को आकर्षित करता है तथा पर्यटक सर्किट के बीच उच्च दृश्यता रखता है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। क्वेश्चन नंबर एट है भारतीय मौसम विज्ञान विभाग से रिलेटेड। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के 48वें स्थापना दिवस के अवसर पर पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश में डॉपलर वेदर रडार प्रणाली का उद्घाटन किया। अगर प्रश्न पूछा जाए कि हाल ही में डॉपलर वेदर रडार प्रणाली का उद्घाटन कहाँ किया गया? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर।
देखिए, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की स्थापना वर्ष 1875 में हुई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। दूसरा स्टेटमेंट यह है। इंग्लिश में बोलते हैं इसको इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट आईएमडी। पहला भी सही है, दूसरा भी सही है, दोनों के दोनों करेक्ट हैं, तो सी है इसका आंसर। तो भारतीय मौसम विज्ञान विभाग यानी आईएमडी इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट के 148वें स्थापना दिवस के अवसर पर पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में डॉपलर वेदर रडार प्रणाली का उद्घाटन किया। और भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की स्थापना 1875 में हुई थी। अलग से प्रश्न भी बन सकता है। इसका मुख्यालय है भारत की राजधानी नई दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। क्वेश्चन नंबर नाइन है, जीवित जीवों को विटेकर के द्वारा कितने जंतु जगतों में वर्गीकृत किया गया है? दस, चार, तीन, पाँच। जीवित जीवों को विटेकर के द्वारा वैज्ञानिक का नाम है, ठीक है, पाँच, पाँच जंतु जगतों में वर्गीकृत किया गया है। सी है इसका आंसर। तो जीवित जीवों को विटेकर के द्वारा पाँच जंतु जगतों में वर्गीकृत किया गया है, अर्थात kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Plantae और किंगडम एनिमिलिया। क्वेश्चन नंबर दस पर आइए। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। ये है अधिनियम, ये है इनके स्थापना वर्ष, कब बने थे ये। भारतीय डाकघर अधिनियम अठारह सौ अट्ठानवे, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, सार्वजनिक देयता बीमा अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे और सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम वर्ष दो हज़ार। यह है कूट, इसके अनुसार आंसर देना है। देखिए, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम तो उन्नीस सौ छियासी का है, करेक्ट है। क्या एक से एलिमिनेट हो रहा है ये? दूसरे का दूसरा किसी में है, दूसरे का दूसरा तो कई में है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है। भारतीय डाकघर अधिनियम अठारह सौ अट्ठानवे ये करेक्ट है, पहला वाला। तो one two one two one two पहला हो गया। फिर सार्वजनिक देयता बीमा अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे हो गया, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम वर्ष दो हज़ार हो गया। तो भारतीय डाकघर अधिनियम अठारह सौ अट्ठानवे, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, सार्वजनिक देयता बीमा अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे और सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम वर्ष दो हज़ार। तो दस प्रश्न ऐड थे, एक दो प्रश्न जीके के और बाकी Current Affairs, इनकी प्रैक्टिस आप कर सकते हो एक से दो बार। इन सभी टेस्ट का पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हो, वो मिलेगा आपको पेड Telegram ग्रुप में ही। धन्यवाद।